खबर टोंग के मालपूरा से जहां उखंड के सबसे बड़े बालिकार राजकी उच्छे माधिविक स्कूल बेवसी का शिकार हुरा है इसकूल में लगबग आठ साल पहले बरसाती पानी को इखटा करने के लिए दो बड़े हौद बनाए गए थे जिनकी गहराई 30 से 35 फीट है हौद के निर्मान के बाद से अब तक एक बून भी पानी उपयोग में नहीं लिया गया स्कूल परिसर के बीचो बीच बने पानी के होदों से स्कूल में सीला ना चुकी है इस वज़ा से पहले भी कई कमरेद भस्त हो चुके हैं स्कूल की दिवारे इतनी कमजोर हैं कि अगर स्कूल के पाद से कोई विभारी बहान गोजरता है तो स्कूल में कम पन महसूस होता है लेकिन स्कूल ने नगरपाली का और उखण प्रशासन को यहां तक की जिला कलेक्टर से जन परतिनिजियों तक इनको बंद करने की गुहार लगा चुके हैं पर सुनवाई नहीं होने पर लगता है कि प्रशासन बड़ी दुरगटना घटि होने का इंतजार करता है कि कि सरकारी योजनाओं को किस तरह पलीता लगाए जाता है किस तरह आम जन्म को चुना लगाए जाता है मैं इस समय को मालपर में हाइस सिक्टर इसकूल अगल्चाइज के इंदर खड़ा हूं मेरे पीछी देगे केमरामन को दिखाँ आपको गोल पानी का होद है लगबग लगबग तीस से 35 फिट गहरा और इतने लंबे चोड़े वास का इस तरह के दो पानी के बने हैं यह नगरपाली का निसलिए बनाई थे कि यह स्कूल की छतों पर जतना पानी होता है मैदान पानी होता उसको शिंचित किया है उस पानी को इकटा कर सब्सक्राइब करें चोड़ाई में यह होद है इन में जो पानी बरा इसकी वज़े से पूरे जितने बीसको कमरें उन सब में चीलन आचुकी मैं आपको दिखाव मुझे दर देखिए यह जो देखने आप एक कमरे में शीलन आई हुए और पीछे एक बार केमरा में पीछे देखिए नव निर्मान होदा नो कमरों का वो नो कम रेक इसलिए रहे गए कि इन होद में पानी बरावा मतलब पानी एक बूंद यहां से काम मिने था केवल बरावा है और सबसे बड़ी बात यहां शिकायत की गई है नगरपाली का परसा सिंज की गई है उपखन रदिकार को ग्यापन दिया गया यहां तक कि जिला क्लेक्टर को भी अवगत कराया गया लेकिन परिणाम क्या है डाक के तीन बात कोई सुनने वाला नहीं है 400 बच्चिया 400 बच्चिया इस स्कूल भी पड़ती है कभी भी कोई भी हाथ्षा हो सकता है सबसे बड़ी आपको बताओ में बात यहां जो नवनी रुमान चल रहा इसमें अगर कोई वाहन ट्रक यीटे लेके सिमेट लेके या जो बिल्डिंग में लेक्या तो आप मानेंगे नहीं यहां कंपन होता है कंपन होता है वह यहां कि शिक-शक के चुके हैं कि लगातार बैसाब कभी भी कोई हाथ्षा हो स करता है लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है मैं आपकोन चलिए एक कमरा दिखाता हूँ उसमें आप देखी बच्छी किस प्रागरा की परसनों को नीची जमीन पर देखिए आप सर्दी के मौसम में और यह नहीं है च्छते जो है वो भी जर्जर हो गई है और केवल इसलिए कि यह जो कुए हैं में पानी बराव उसकी वज़े से और एक कमरा नहीं है इस तरह के कापी सारे कमरे हैं और बच्चे इस सानोरे है और को